पाकिस्तान में एक यात्री विमान हाथसे का शिकार हो गया है ये विमान लेंड करने से पहले एक आवासी कॉलोनी में जागिरा ये इसी हाथसे की CCTV फुटेज है इसमें आप विमान को पहले उड़ता हुआ फिर नीचे की तरफ आता हुआ और बाद भी शड़ धमा का होते पाकिस्तान इंटरनेशनल एरलाइन्स का A320 एयरबस विमान दोपहर एक बजे लाहोर से रवाना हुआ था लाहोर से चलकर कराची पहुँचते हुए एरपोर्ट पर लेंडिंग से ठीक पहले ये विमान रियाइशी इलाके जिन्ना गार्डन मॉडल कॉलोनी में गिर गया जो की एरपोर्ट से सिर्फ 3.2 किलोमेटर दूर है। हाथसे से पहले विमान के चालक ने इंजन खराब होने और विपत्ती का संकेत में डे जारी किया था। के अधिकारियों के मताबिक इस क्रेश्ट से एक मिनट पहले जहास का एर ट्राफिक कंट्रोल टावर से सम्मन हो चुके थे वहां पर बहुत सारी आग लगी थी और दूवा निकल रहा था। हवाई दुर्गट्टाओं के आकड़े जुटाने वाली संस्था एर क्राफ्ट क्रेश्ट रिकॉर्ड ऑफिस के मताबिक पाकिस्तान में अब तक 80 से ज्यादा विमान हास्से हो चुके हैं ज के अलावा भारत के प्रधान मंतरी नरे नमोदी ने भी इस हास्से में मारे जाने वारे लोगों के प्रती शद्धांजली अर्पित की है।